बरेली में बच्चपन के एक दोस्त ने अपने दोस्त को ऐसा जख में दिया है जो शायद ही कभी भर पाए जिस दोस्त पर खुद से ज्यादा भरोसा किया वही दोस्त उसके पीठ पीछे उसकी पत्नी को भगा कर ले गया जब पीडित दोस्त को इसकी जानकारी हुई तो उसने थाने में शिकायद दर्च कराई जिस पर पुलिस ने मामला तो दर्च कर लिया लेकिन तीन महीने होने को हैं फिर भी पुलिस उसकी पत्नी को तलाश नहीं कर पाई है और ना ही आरोपी को पकड़ सकी वहीं आज पीडि रिचर्ड्सन उर्फ रिकी मूलरूप से दक्षुड भारत के बैंगलोड से है जो सेंट स्टीफन चर्च में केयर टेकर है और वहीं अपनी मा के साथ रहता है जबकि उसके पिता का देहान थो चुका है रिचर्ड्सन के पिता सेना में थे और 2001 में उनकी पोस्टिंग बरे जिसके बाद भी निजाम का उसके घर आना जाना लगाता जारी रहा इस दौरान रिचर्ड्सन की पत्नी और निजाम के भीच नस्दीकियां बहती चली गई जिसकी भनक लगते ही निजाम के घर आने पर पावंदी लगा दी गई उसके बाद भी निजाम रिचर्ड्सन की पत्नी से चोडी छीपे आकर मिलता रहा। आखिर में पुलिस ही हीला वाली से परिशान होकर पिडित रिचोडसन मंगलवार को एक बार फिर स्सपी ऑफिस पहुचा और अब मुकदमे की विवेचना किसी दूसरे थाने से कराने की मांग की है। पिडित का कैना है कि उसका कैन ठाना पुलिस से विश्वास उड़ गया है वह साउथ इंडियन है जिसकी विज़े से पुलिस उसकी कोई मदद नहीं कर रही है। वाइब को पहला पुस्दा के साथ में ले गया हूँ और तीन मैंने से उसर रखता हुआ और मिल्याने आता जाता रहता उसका। कौन लड़का है निजाम नाम उसका। अच्छा आपका कौन है। मेरा दोस्त है अच्छा अच्छा पच्ष्पन गई दोस्त है। कब से आना जाना था घर में और शुरूर सभी शादी से पहले सका आना जाना था और शादी के बात भी आना जाना था पत्नी को ले गया था है पत्नी को ले गया था है कब लेके गया था वो ले गया 28 नॉमबर को खाने गया थे आप खाने भी गया थे सब तो आप क्या चाते ह है वो क्या है क्या नहीं है उस रहना है नहीं रहना है कि इस खिलियर तो गरे कुछ ही जो भी है